तो गाइस आज मैं एक्सप्लेन करूंगा martial universe season 6 episode 26 के नॉवेल को। तो अगर आपको हमारी इस वीडियो की एक्सप्लेनेशन पसंद आती है तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की वीडियो की एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट कर देते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारी किसी भी एपिसोड, चाहे वो Season 5 या सीजन 6 ही क्यों ना हो, वो मिस कर दिया तो एक बार चैनल के डिस्क्रिप्शन या प्लेलिस्ट को चेकआउट जरूर करें। तो चलिए आते हैं कहानी की मेन स्टोरी लाइन पर। तो जैसे कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था, जो लिंगडोंग था उसने एंशिएंट यूनिवर्स फॉर्मेशन पर पूरी तरह से एकदम कब्जा जमा लिया था और साथ ही साथ लिंगडोंग ने 3 लाख निर्वाणा पिल्स का यूज करते हुए अपने ब्लड सोल पपेट को एक युवान निर्वाणा स्टेज का कल्टीवेटर बना दिया था। यानी अब उसका ब्लड सोल पपेट एक निर्वाणा स्टेज के ऊपर के कल्टीवेटर यानी युवान निर्वाणा स्टेज के कल्टीवेटर से बहुत ही आसानी से फाइट ले सकता है। वहां पर लिंगडोंग ने फिर टाइगर जियावियान की तरफ देखा था और उसने मिस्टर डाउ से कहा था कि अब टाइगर जियावियान को भी किसी तरह से निर्वाणा स्टेज का कल्टीवेटर बनाया जाए। लेकिन मिस्टर डाउ ने लिंगडोंग से कहा था नहीं, हमें टाइगर जियावियान को ऐसे निर्वाणा स्टेज का कल्टीवेटर नहीं बनाना चाहिए, हमें पहले टाइगर जियावियान की ब्लड लाइन को शुद्ध करना होगा। उसके लिए हमें बहुत ही ज़्यादा एंशिएंट टाइगर की ब्लड लाइन चाहिए और उस एंशिएंट टाइगर की ब्लड लाइन को एब्जॉर्ब करने के बाद टाइगर जियावियान की ब्लड लाइन शुद्ध हो जाएगी। उसके बाद अगर टाइगर जियावियान निर्वाणा स्टेज का कल्टीवेटर बनता है तो उसकी पॉसिबिलिटी बहुत ही ज़्यादा हाई है कि उसे एक इंसानी बॉडी मिल सके या उसके पास इंसानों जैसी बुद्धि आ सके या टाइगर जियावियान बहुत ही ज़्यादा एकदम चतुर उतुर बन जाएगा। मतलब तुम एक बात समझो लिंगडोंग, अगर टाइगर जियावियान की हमने ब्लड लाइन को शुद्ध कर दिया ना, उसके बाद टाइगर जियावियान निर्वाणा स्टेज का कल्टीवेटर बनता है। अगर उसे इंसानी बॉडी नहीं मिलती है तो जैसे वह एक युवा निर्वाणा स्टेज का कल्टीवेटर बनेगा, मैं 100% कंफर्म कर सकता हूँ कि उसके पास एक इंसानी बॉडी होगी। वहां पर लिंगडोंग भी यह बात सुनकर काफी ज्यादा खुश हो जाता है। मिस्टर डाउ से लिंगडोंग पूछता है, मिस्टर डाउ आखिर किस तरह की ब्लड लाइन टाइगर जियावियान को चाहिए इस तरह के एकदम खतरनाक वाले लुक के लिए? वहां पर मिस्टर डाउ कहते देखो नॉर्मल टाइगर तो नहीं लगेंगे, बहुत ही ज्यादा एंशिएंट और बहुत ही ज्यादा पावरफुल टाइगर की ब्लड लाइन चाहिए। ऐसे 3 टाइगर होते हैं जो काफी ज्यादा फेमस हैं और जिनके बारे में प्राचीन किताबों में भी लिखा जाता है। ये जो एंशिएंट लैंड है ना, वो बहुत ही ज़्यादा पुराना है और तुम भी जानते हो कि इस एंशिएंट लैंड की कहानी किसी को नहीं पता है। ऐसा पहले माना जाता था कि एंशिएंट लैंड है जहाँ पर लिंगडोंग इस टाइम है, ये पूरा इलाका बहुत ही ज़्यादा विकसित इलाका था। यहाँ के कल्टीवेटर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हुआ करते थे।
और फिर पता नहीं क्या हुआ कि पूरा एंशिएंट लैंड तबाह हो चुका है। यहाँ पर कोई बहुत ही भयानक युद्ध हुआ जिसके बारे में किसी को भी नहीं पता है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि एंशिएंट लैंड बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था। ये सुपर ऊपर सेक्ट इस एंशिएंट लैंड के सामने कुछ भी नहीं थे, क्योंकि आप ही एक बात सोचिए, एंशिएंट लैंड में इतनी ज़्यादा भारी मात्रा में क्यूआई एनर्जी है ना कि उस क्यूआई एनर्जी को रिफाइन करने के बाद एक कल्टीवेटर एक दिन में लगभग आठ से नौ निर्वाणा पिल्स का निर्माण कर सकता है। आपको याद होगा कि लिंगडोंग जहाँ से आया था वहाँ तो हवा में इतनी मात्रा में एनर्जी ही नहीं थी, बट यहाँ की एनर्जी को आप देख ही सकते हैं। उसके बाद वहाँ पर हमें सीन शिफ्ट किया जाता है मिस्टर डाउ की तरफ। मिस्टर डाउ लिंगडोंग से कहते हैं, देखो लिंगडोंग, तीन प्रकार की जो टाइगर की ब्लड लाइन है ना वो काफी ज्यादा पावरफुल हुआ करती थी और उनके बारे में प्राचीन किताबों में भी लिखा गया है। उनमें से पहले का नाम है डार्क एबिट थंडर टाइगर, दूसरे का नाम है हेवनली डेमोनिक टाइगर और तीसरे का नाम है ग्राउंड ब्रेकिंग थंडर टाइगर। अगर इन टाइगर में से ना किसी की भी तुम्हें एक ब्लड लाइन या इनकी हड्डियां हड्डियां भी मिल जाए ना, तब हम उनका यूज करते हुए टाइगर जियावियान की ब्लड लाइन को शुद्ध कर सकते हैं। इस एंशिएंट लैंड में हमें कुछ ना कुछ तो पक्का ही मिल जाएगा, हमें ढूंढना होगा। उससे पहले उससे पहले हमें उस जगह जाना होगा जहां पर एंशिएंट वर्ल्ड खजाने की चाबी है, जहां पर उस खजाने में एंशिएंट वर्ल्ड पिल रखी गई है। वहां पर लिंगडोंग भी कहता ठीक है मिस्टर डाउ। वहां पर लिंगडोंग मिस्टर डाउ से कहता, मिस्टर डाउ आप भी जान रहे होंगे कि एंशिएंट वर्ल्ड खजाने को खोलने के लिए चार चाबियों की जरूरत है और मुझे ऐसा लगता है कि पक्का अदर हाई लेवल के सेक्ट ने तीन चाबियां प्राप्त कर ली हैं और चौथी चाबी मेरे पास है। हमें हमें भी प्राचीन शहर चलना होगा। गाइस जब लिंगडोंग ने इस चाबी को पाया था ना, तब एक स्पिरिट जो अपने आप को गॉड बोल रही थी वह लिंगडोंग की बॉडी पर कब्जा करना चाहती थी, लेकिन मिस्टर डाउ ने वहां पर उस स्पिरिट को खत्म कर दिया था। और लिंगडोंग ने जब उस स्पिरिट की मेंटल पावर का यूज किया था, मतलब मेंटल पावर को एब्जॉर्ब किया था, तो लिंगडोंग को उस बुढ़े स्पिरिट की यादें भी मिली थी। उसी यादें से लिंगडोंग को पता था कि आखिर एंशिएंट वर्ल्ड का खजाना वाला द्वार कहाँ है। वहां पर लिंगडोंग मिस्टर डाउ से कहता है, मिस्टर डाउ अब हमें प्राचीन शहर चलना होगा। प्राचीन शहर में ना उस एंशिएंट वर्ल्ड के खजाने का द्वार है, वहां पर अदर सेक्ट्स के लोग भी आ गए होंगे पक्का। वो सारे लोग चौथी चाबी का आने का इंतजार कर रहे होंगे, क्योंकि चौथी चाबी लगेगी तभी ना वो खजाना वाला द्वार खुलेगा और वहां पर काफी ज्यादा खतरनाक फाइट होगी। मुझे वहां पर पहुंचने से पहले अपनी पावर को और भी ज्यादा बढ़ाना होगा, साथ ही साथ जियावियान की पावर को बढ़ाना होगा। बट हमें एक बार प्राचीन शहर चलना चाहिए और वहां पर अपनी आइडेंटिटी को छुपा कर कर इंफॉर्मेशन इकट्ठा करना चाहिए। मिस्टर डाउ कहते हैं तो ठीक है चलो। जो लिंगडोंग होता है ना वो चाबी वाली दुनिया से बाहर निकलता है और टाइगर जावियान के साथ सीधे प्राचीन शहर की तरफ बढ़ने लगता है।
तो गाइस आप लोग सोच रहे होंगे कि ये जो सियुआन है डेविल क्लिफ एम्पायर का युवान निर्वाणा स्टेज का कल्टीवेटर, वह लिंगडोंग के पीछे क्यों नहीं आया जब लिंगडोंग डेविल क्लिफ एम्पायर में दिखाई दिया होगा? वहां पर तो उसे पता लग जाना चाहिए था ना। बट गाइस लिंगडोंग कई महीनों से गायब था, मतलब गाइस एक महीने तो लमसम हो गए होंगे लिंगडोंग को उस चाबी वाली दुनिया में रहते हुए। और डेविल क्लिफ सेट के जितने भी पावरफुल कल्टीवेटर हैं वो सब पहले ही अपने बड़े सीनियर के पास पहुंच चुके हैं, क्योंकि अब प्राचीन शहर में खजाने वाली फाइट होने वाली है। इसीलिए सारे हाई लेवल के सेक्ट अपनी अपनी सेनाओं को इकट्ठा कर रहे हैं, क्योंकि अब प्राचीन शहर में बहुत ही खतरनाक लड़ाई होगी, मार धाड़ एकदम खतरनाक वाली लड़ाई होगी। इसीलिए सारे जितने भी हाई लेवल के सेक्ट हैं वो अपने सभी पावरफुल कल्टीवेटर्स को प्राचीन शहर में बुला रहे हैं। इसीलिए सियुआन भी पहुंच चुका है। गाइस सियुआन कोई नॉर्मल बंदा नहीं है, उसकी कल्टीवेशन युआन निर्वाणा स्टेज की है। वहां पर जो लिंगडोंग होता है वो आसमान में उड़ता जा रहा था। लिंगडोंग लगभग छह सात घंटे से उड़ान भर रहा था, लेकिन अभी भी प्राचीन शहर नहीं आया था। प्राचीन शहर काफी ज्यादा दूर था गाइस, बट लिंगडोंग को कुछ अजीब सा फील होता है। उसे ऐसा फील होता है ना कि कुछ बंदे उसका पीछा कर रहे हैं। वो बंदे ज्यादा पावरफुल नहीं बल्कि हाफ ऑफ निर्वाणा स्टेज और कुछ बंदे निर्वाणा स्टेज तक पहुंचने वाले हैं। वहां पर लिंगडोंग बोलता है, अरे आखिर ये सारे बंदे मेरे पीछा क्यों कर रहे हैं? मुझे तो ऐसा फील हुआ कि सारे कल्टीवेटर्स मेरा कभी से पीछा कर रहे हैं। तभी लिंगडोंग के माइंड में ठनकता है, शायद डेविल क्लिफ एम्पायर वालों ने उस पर कोई इनाम उनाम तो नहीं रख दिया है। वहां पर लिंगडोंग तुरंत अपनी पावर्स का यूज करते हुए उन सभी हाफ ऑफ निर्वाणा स्टेज के कल्टीवेटर के पास पहुंच जाता और कहता बे साले तू लोग मेरा पीछा क्यों कर रहे हो। और लिंगडोंग दो दो थप्पड़ इधर उधर मारता है, हाथ चलाता है, कभी पाँव मारता है। उतने ही में वो सारे हाफ ऑफ निर्वाणा स्टेज के कल्टीवेटर और निर्वाणा स्टेज के शुरुआती कल्टीवेटर जाकर जमीन पर गिरते हैं। लिंगडोंग की इतनी ज्यादा खतरनाक पावर को देखकर वो लोग भी काफी ज्यादा डर जाते हैं। उसके बाद जो लिंगडोंग होता है वो तुरंत उन हाफ ऑफ निर्वाणा स्टेज के कल्टीवेटर्स में से एक कल्टीवेटर को एकदम गले से पकड़ लेता है और कहता बोल साले आखिर तू मेरा पीछा क्यों कर रहा है, आखिर तू मेरा पीछा क्यों कर रहा है, जल्दी से बोल वरना तू यहीं पर मरेगा। वो कल्टीवेटर काफी ज्यादा डर जाता है और कहता है डेविल क्लिफ सेक्ट वालों ने तुम पर इनाम रखा है कि अगर कोई भी तुम्हें जिंदा या मुर्दा पकड़ कर लाएगा ना उसे पंद्रह लाख निर्वाणा पिल्स मिलेंगी। लिंगडोंग इतनी बड़ी राशि को एकदम सुनकर काफी ज्यादा शौक हो जाता है और कहता है अभी इसीलिए तो इतने सारे लो लेवल के कल्टीवेटर भी मेरा पीछा कर रहे हैं ताकि वो किसी मौके का फायदा उठा सके। अबे साले ये सारे लो लेवल के कल्टीवेटर जो मेरा पीछा कर रहे हैं ना वो लोग भी काफी ज्यादा बुरे हैं, क्योंकि अच्छे कल्टीवेटर लिंगडोंग का पीछा ही क्यों करेंगे। वहां पर लिंगडोंग उन सभी को जान से मार देता है। वहां पर लिंगडोंग बोलता है रास्ते में और भी लोग मुझ पर अटैक कर सकते हैं, इसलिए पहले मुझे अपना चेहरा वहरा छुपा लेना चाहिए।
लिंगडोंग अपने चेहरे पर बांस वाली टोपी लगा लेता है। गाइस चाइनीज में नहीं होता है बांस वाली टोपी, वही जिससे चेहरा नहीं दिखता है। वहाँ पर लॉर्ड लिंगडोंग होता है वो प्राचीन शहर में दो दिनों बाद पहुंच जाता है। लिंगडोंग के पीछे कुछ कल्टिवेटर्स आए थे, लेकिन लिंगडोंग ने उनकी माँ बहन करके उनको वहीं जान से मार और दिया था। वहाँ पर जो लिंगडोंग होता है वो प्राचीन शहर में घूम रहा था, तभी उसे एक बंदा दिखाई देता है जो अपने हाथ में बोर्ड लगा हुआ था, कोई भी जानकारी पाओ बस पैसे दो और जानकारी पाओ। जो लिंगडोंग होता है उस बंदे के पास जाता और कहता है मुझे एंशिएंट वर्ल्ड की खजाने की चाबी के बारे में जानना है। वहां पर वो बंदा लिंगडोंग की तरफ देखता है और कहता है जानकारी तो मिल जाएगी, लेकिन इसके बदले पांच हजार निर्वाणा पिल्स लगेंगी। पांच हजार निर्वाणा पिल्स की बात सुनकर लिंगडोंग थोड़ा सा हिचकने भी लगता है। वहां पर वो बंदा बोलता है अरे भाई ये जानकारी काफी ज्यादा खतरनाक है, बाहर आसपास लोगों से पूछोगे तुम्हें कुछ जानकारी तो मिलेगी, लेकिन मैं तुम्हें हंड्रेड परसेंट एकदम सही जानकारी बताऊंगा। अगर तुम्हें जानकारी फेक लगे ना तो तुम मुझसे पैसे उसे मत देना। वहां पर लिंगडोंग तुरंत अपने पास से पांच हजार निर्वाणा पिल्स निकालकर उस बंदे को दे देता है। वह बंदा बताता है जो एंशिएंट वर्ल्ड की खजाने वाली चाबी ना वो चार हिस्सों में डिवाइड है और यहीं पर इस प्राचीन शहर में उसका दरवाजा है। एंशिएंट वर्ल्ड की खजाने वाली चाबी ना जिसका पहला तीन हिस्सा तीन हाई लेवल सेट के पास है। एक तो तुम बहुत ही ज्यादा फेमस सेक्ट है, डेविल क्लिफ एम्पायर के बिग सीनियर को जानते ही होगे, वो बंदा काफी ज्यादा फेमस हुआ है यह सेक्ट है। बिग सीनियर अपनी पावर की वजह से फेमस नहीं हुआ है, बल्कि लिंगडोंग की वजह से फेमस हुआ है। लिंगडोंग के बारे में जानते हो या नहीं, लिंगडोंग के पास ही ना एंशिएंट वर्ल्ड की खजाने की चौथी चाबी का हिस्सा है। और उस लिंगडोंग के बारे में सबसे अजीब बात जानते हो क्या है, वह एक लो लेवल के सेक्ट से आया है, लेकिन उसने डेविल क्लिफ एम्पायर की माँ बहन एक कर दी है। मेरे पास उसकी और भी जानकारियां हैं, मुझे पता चला है ना जब वो इस एंशिएंट वर्ल्ड में आया था तो उसने एक मध्य श्रेणी के पूरे एम्पायर को ही खत्म कर दिया था। और उस एम्पायर का नाम है Saint Light Empire. Saint Light Empire एक मध्य श्रेणी का एकदम टॉप नंबर वन का एम्पायर था, लेकिन लिंगडोंग ने आते ही एंशिएंट वर्ल्ड में उस मध्य श्रेणी के सेट को एकदम पूरी तरह से तबाह कर दिया है। अब लिंगडोंग का पंगा डेविल क्लिफ एम्पायर से हो गया है। अब देखो आगे क्या होता है। वहां पर वो जो बंदा होता है ना एंशिएंट वर्ल्ड की खजाने की चाबी के बारे में लिंगडोंग को और भी जानकारी देता है। वहां पर लिंगडोंग को ये सारी जानकारी एकदम वर्थ लगती है कि उसने पांच हजार निर्वाणा पिल्स देकर बहुत सारी जानकारी इस बंदे से पा ली। उसके बाद जो लिंगडोंग होता है वो वहां से निकलने वाला होता है, बट लिंगडोंग तुरंत रुक जाता है और उस बंदे से पूछता है मुझे तुमसे कुछ और जानकारियां चाहिए, क्या तुम्हें उसके बारे में कुछ पता है? वहां पर वो बंदा बोलता है किस तरह की जानकारी एक बार मुझे बताओ तो। लिंगडोंग बोलता है मुझे प्राचीन जानवरों के बारे में कुछ जानकारियां चाहिए, टाइगर वाले ब्लड लाइन के बारे में। वहां पर वो बंदा बोलता है किस तरह की टाइगर ब्लड लाइन के बारे में जानना चाहते हो? लिंगडोंग बोलता है मुझे डार्क एबिट थंडर टाइगर के बारे में जानना है, हेवनली डेमोनिक थंडर टाइगर और ग्राउंड ब्रेकिंग थंडर टाइगर, इन टाइगर में से किसी के बारे में तुम्हारे पास कोई जानकारी वानकारी है? वहाँ पर वो बंदा काफी ज्यादा शौक हो जाता है, लिंगडोंग से कहता है इसके बारे में मैं तुम्हें बता सकता हूँ, लेकिन उसके लिए तुम्हें बीस हजार निर्वाणा पिल्स देना होगा। वहाँ पर लिंगडोंग बोलता है ठीक है ठीक है मैं तुम्हें दे दूंगा। लिंगडोंग जो होता है ना पहले पाँच हजार निर्वाणा पिल्स उस बंदे को एडवांस देता और कहता है बताओ तुम्हें इसके बारे में क्या क्या पता है। वहाँ पर वो बंदा बोलता है देखो ये जो तुमने तीनों प्राणियों के बारे में बताया ना ये काफी ज्यादा रेयर है, शायद यहाँ तो पक बहुत ही ज्यादा मुश्किल है यार, बट मेरे पास एक बहुत ही ज्यादा काम की जानकारी है। इस जानकारी को बताने के चक्कर में मेरी जान भी जा सकती है, बट बट ये जानकारी फैलाना वैलाना मत। वह बंदा लिंगडोंग को बताता है देखो प्राचीन शहर के साउथ में ना थोड़ी दूर पर ही एक जंगल पड़ता है, उस जंगल का मालिक ना अर्थ सैटरिंग टाइगर है, जो एक युवान निर्वाणा स्टेज का कल्टीवेटर है। और वह अर्थ सैटरिंग टाइगर काफी ज्यादा पावरफुल है। वह जब निर्वाणा स्टेज का था ना तो उसने हवाली बिजली को मतलब आसमानी बिजली को भी झेल कर युवान निर्वाणा स्टेज का कल्टीवेटर बन गया। अब वह निर्वाणा स्टेज के दूसरे लेवल यानी वह युवान निर्वाणा स्टेज को भी ब्रेक थ्रू करने की कोशिश कर रहा है और उसको पार करने के लिए उसने एक अजीब सी हड्डी को पाया है। और वह अजीब सी हड्डी जान रहे हो क्या है? वो हेवनली डेमोनिक टाइगर की हड्डी है, जिसके बारे में तुमने अभी मुझसे पूछा था। लेकिन यहाँ पर एक और बुरी खबर है, दो हाई लेवल के सेक्ट पहले ही उस टाइगर से लड़ने के लिए पहुंच गए हैं। उन दोनों हाई लेवल के सेक्ट में ना दो युवान निर्वाणा स्टेज के कल्टीवेटर हैं और बहुत सारे निर्वाणा स्टेज के कल्टीवेटर और बहुत सारे हाफ ऑफ निर्वाणा स्टेज के कल्टीवेटर। ये दोनों हाई लेवल के सेक्ट है। इनमें से पहले का नाम है टाइ, डेविल टाइगर एम्पायर और दूसरे का नाम है बेलेस्टियल एम्पायर। ये जो दोनों सेक्ट है ना वो हाई लेवल के सेक्ट हैं। और जो डेविल टाइगर एम्पायर है ना, मैंने पता किया है कि उसके पास कोई बहुत ही ज़्यादा टाइगर से रिलेटेड मार्शल आर्ट टेक्निक है, इसीलिए उस मार्शल आर्ट टेक्निक को प्रैक्टिस करने के लिए जो डेविल टाइगर एम्पायर का जो सबसे ज़्यादा पावरफुल कल्टिवेटर है वो उस अर्थ सेटरिंग टाइगर के पास जो प्राचीन तुमने नहीं बताया हेवनली डेमोनिक टाइगर की हड्डी मौजूद है, उसी को लेने के लिए गया है, ताकि उस प्राचीन हेवनली डेमोनिक टाइगर की हड्डी का उपयोग करते हुए उस प्राचीन मार्शल आर्ट को सीख सके। वहां पर काफी खतरनाक फाइट होने वाली है। वहां पर वो बंदा लिंगडोंग की तरफ देखकर कहता है भाई मैं तुम्हें एक सजेशन देना चाहता हूँ, वहां पर जाना ना मत, वहां पर डेविल टाइगर एम्पायर और बेलेस्टियल एम्पायर काफी ज्यादा पावरफुल है और वहां पर अर्थ सेटरिंग टाइगर भी काफी ज्यादा पावरफुल है। फाइट में जो होगी ना, अगर तुम वहां पर पहुंच गए तो पक्का ये सारे लोग तुम्हें जान से मार डालेंगे, क्योंकि तुम बाहरी बंदे हो।
वहाँ पर लिंगडोंग बोलता है, ठीक है, मैं वहाँ पर नहीं जाऊँगा। बट वहाँ पर लिंगडोंग मन ही मन डिसाइड कर लेता है, मुझे किसी भी हालत में उस अर्थ शैटरिंग टाइगर से उस हेवनली डेमोनिक टाइगर की हड्डी को पाना होगा ताकि वह उसका उपयोग करके टाइगर जियावियान की ब्लड लाइन को शुद्ध कर सके, जिससे टाइगर जियावियान जब निर्वाणा स्टेज का कल्टीवेटर बने तो उसे एक ह्यूमन फॉर्म मिल सके। और गाइस, अगर आप martial universe का जल्द से जल्द सारे एपिसोड देखना चाहते हैं तो आप हमारे पेड टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। वो पूरा लाइफ टाइम सब्सक्रिप्शन मतलब 499 में ही आपको मिल जाएगा। ज्वाइन करने के लिए आपको नीचे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, उसमें जाइए और केवल लिखिए सब्सक्रिप्शन, मैं खुद आपसे कांटेक्ट कर लूँगा। यह ऑफर बहुत ही ज़्यादा वैलिड है यार, मतलब अगर आपको ज्वाइन करना है तो जल्दी से comment करिए। नेक्स्ट एपिसोड।